प्रिय विद्यार्थियों, मैं Megha Gupta, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। राजकीय महाविद्यालय बूंदी द्वारा संचालित ऑनलाइन कक्षाओं में एक बार फिर से आप सबका स्वागत। महाकवि बाणभट्ट कृत लोक विश्रुत कथा ग्रंथ कादम्बरी के भव्य भाग शुकनासोपदेश के आज के इस अंश में महामंत्री शुकनास लंपट जनों की चाटुकारिता में फंसे, फलतः राजकर्तव्यों से विमुख हुए राजाओं के दुर्गुणों को प्रकट करते हुए और राजदोषों के प्रति राजकुमार चंद्रापीड़ को सावधान करते हुए कह रहे हैं कि अपरे तु स्वार्थ निष्पादन परैर धन पिशित ग्रास गृध्रै रास्थान नलिनी बकै द्यूतं विनोद इति परदाराभिगमनं वैदग्ध्यमिति मृगयाश्रम इति पानं विलास इति प्रमत्तता शौर्यमिति स्वदार परित्यागः अव्यसनितेति गुरुवचनावधीरणमपरप्रणयत्वमिति अजितभृत्यता सुखोपसेवत्व सुखोपसेव्यत्वमिति नृत्यगीतवाद्य वेश्याभिसक्ति रसिकतेति महापराधानाकर्णनं महानुभावतेति परिभवसहत्वं क्षमेति स्वच्छन्दता प्रभुत्वमिति देवावमाननं महासत्त्वतेति वन्दिजन ख्याति यश इति तरलता उत्साह इति अविशेषज्ञता अपक्षपातित्वमिति दोषानपि गुणपक्षमध्यारोपयद्भिः रन्तः स्वयमपि विहसद्भिः प्रतारण कुशलैर्धूर्तैरमानुषोचिताभिः स्तुतिभिः प्रतार्यमाणा वित्तमदमत्तचित्ता निश्चेतनया तथैवेत्यात्मन्यारोपितालीकाभिमाना मर्त्यधर्माणोऽपि दिव्यांशावतीर्णमिव सदेव सदेवत्तमिवातिमानुषम् आत्मानमुत्प्रेक्षमाणाः प्रारब्धदिव्योचितचेष्टानुभावाः सर्वजनस्योपहास्यतामुपयान्ति। यहाँ पर संपूर्ण गद्यांश एक ही वाक्य के रूप में है। महाकवि बाणभट्ट की इस तरह की गद्य शैली को देखकर गद्यम कवीनाम निक्षम वदंती आचार्य वामन की यह उक्ति सर्वथा सार्थक प्रतीत होती है। अपरेतु अपरेतु अपर का अर्थ होता है अन्य, दूसरा, दूसरे तो, तू का अर्थ है तो, अपरे तु दूसरे राजा लोग तो सर्वजनस्य उपहास्यताम उपयान्ति। वाक्य के अंत में है सर्वजनस्य उपहास्यताम उपयान्ति, अर्थात सर्वजनस्य प्लस उपहास्यताम गुण संधि है, महलन तो जाएगा, उसमें से उ निकलेगा उपयान्ति। सर्वजनस्य समस्त लोगों के, समस्त प्रजाजनों के, उपहास्यताम उपहास्यता को, उपयान्ति प्राप्त कर जाते हैं। उपहास्यता कहते हैं उपहास की विषयता को, हंसी की पात्रता को। उपयान्ति उपसर्ग या धातु लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में झी प्रत्यय होकर उपयान्ति बनता है। ये क्रियापद है। उपयान्ति का अर्थ होता है प्राप्त कर जाना, प्राप्त कर जाते हैं, उपहास की विषयता को प्राप्त कर जाते हैं, अर्थात उपहास के विषय बन जाते हैं, हंसी के पात्र बन जाते हैं। दूसरे राजा लोग तो सर्वजनस्य समस्त लोगों के उपहास्यताम उपयान्ति हंसी के पात्र बन जाते हैं। किस तरह से समस्त लोगों के उपहास के विषय बन जाते हैं राजा लोग, उसका है कि धूर्तई, धूर्तही प्रतार्यमाणा, धूर्तई धूर्त जनों के द्वारा, वंचकों के द्वारा, ठगों के द्वारा, लंपट जनों के द्वारा प्रतार्यमाणा ठगे जाते हुए, प्रवंचना किए जाते हुए। प्रतार्यमाणा का अर्थ है प्रवंचना किए जाते हुए समस्त लोगों के उपहास के विषय बन जाते हैं। अब कैसे धूर्तों के द्वारा ठगे जाते हुए धूर्तई का विशेषण है, प्रथम है स्वार्थ निष्पादन परई। स्वार्थ निष्पादन परई, र का विसर्ग बन जाएगा, ऋतु विसर्ग संधि है। स्वार्थ निष्पादन परई, स्वार्थ स्वस्य अर्थ स्वार्थ, स्वार्थस्य निष्पादनम स्वार्थ निष्पादनम, तस्मिन् परई स्वार्थ निष्पादन परई। स्वार्थ निष्पादन स्वार्थ साधन में, स्वार्थ संपादन में, पर, पर का अर्थ होता है संलग्न, तत्पर, स्वार्थ सिद्ध करने में लगे हुए। स्वार्थ निष्पादन पर का अर्थ है अपनी स्वार्थ सिद्धि में लगे हुए। धन पिशित ग्रास गृद्धई, धन पिशित ग्रास गृद्धई, धनानि एव पिशितानि तेषां ग्रासे गृध्रई।
पिशित का अर्थ होता है मांस। धन पिशित का अर्थ है धन धन रूपी मांस का ग्रास करने में, धन रूपी मांस का भक्षण करने में गृध्रई, गृद्ध जैसे, गिद्ध जैसे। अर्थात जिस प्रकार से गिद्ध मांस को दूर से ही देखकर उसे प्राप्त करने के लिए उसके आसपास मंडराता रहता है, उसी प्रकार धूर्त जन भी गिद्ध की तरह अत्यंत धन लोलुप होते हैं। यहाँ पर धन पिशित ग्रास गृध्रई में परंपरित रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। धूर्तई का तृतीय विशेषण है आस्थान नलिनी बकई। गृध्रई प्लस आस्थान नलिनी बकई। यहाँ पर भी ऋत्व विसर्ग संधि है, र का विसर्ग बन जाएगा, इसमें से आ निकलेगा। आस्थान नलिनी बकई, आस्थानम एव नलिनी तस्याम बकई। आस्थान नलिनी बकई। आस्थान का अर्थ होता है राजसभा भवन, सभा मंडप, राजसभा मंडप। अमरकोश में कहा गया है समज्जा परिषद गोष्ठी सभा समिति संसद आस्थानी क्लीब मास्थानम स्त्री नपुंसकयो सदः। आस्थीयते जनै अस्मिन् इति आस्थानम। उपसर्ग पूर्वक स्था धातु से ल्युट प्रत्यय होकर आस्थानम शब्द बनता है। आस्थानम का अर्थ होता है राजसभा भवन। राजसभा भवन रूपी नलिनी, नलिनी का अर्थ है कमलिनी। राजसभा भवन रूपी कमलिनी में बकह, बक स्वरूप, बक पक्षी का नाम है बगुला जिसको कहा जाता है। तो धूर्तई का ये तृतीय विशेषण है। धूर्त जन कैसे होते हैं? राजसभा भवन रूपी कमलिनी में बगुलों जैसे, अर्थात जैसे बगुले कमलिनी का आश्रय लेकर उसके पत्तों में स्वयं को छिपाकर मछलियों को ठगते हुए चंचुपुट से उन्हें सहसा पकड़ लेते हैं, उसी प्रकार धूर्त जन भी राजा का आश्रय लेकर दूसरों को ठगते हुए सहसा उनके धन का अपहरण कर लेते हैं। इस वाक्य खंड में भी परंपरित रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। यहाँ पर सुंदर और विचित्र होने के कारण राजसभा भवन पर नलिनी का अर्थात कमलिनी का आरोप किया गया है। आगे है दोषान अपि गुणपक्षम अध्यारोपयद्भि, ये धूर्तई का विशेषण है। दोषान अपि, दोषों को भी, गुणपक्षम, गुणों के पक्ष में, गुणों की श्रेणी में, गुण कोटि में, गुण, गुणों के रूप में अध्यारोपयद्भि आरोपित करने वाले धूर्तई, धूर्तों के द्वारा। अब किस तरह से दोषों को गुणों के स्वरूप में आरोपित करने वाले, दोषों को गुण बताने वाले इसके हैं कि द्यूतम विनोद इति। द्यूतम, द्यूतम का अर्थ होता है जुआ, द्युत का अर्थ होता है जुआ। विनोद, विनोद, विनोद का अर्थ है मनोरंजन, मन बहलाव है। द्यूतम विनोद इति जुआ मनोरंजन है। परदाराभिगमनम वैदग्ध्यमिति, परदाराभिगमनम वैदग्ध्यम महलन तो जाएगा, ई निकलेगा इति। परदारा, परदार प्लस अभिगमनम, परदाराभिगमनम। पर का अर्थ होता है पराया दूसरा, और दार शब्द द्विधातु से घ प्रत्यय होकर दारह बनता है पुल्लिंग में, जिसका अर्थ होता है दरार, रिक्ति, छिद्र आदि। और नित्य बहुवचन में दार शब्द जब प्रयुक्त होता है तो दाराहा, दाराहा बनता है। दारा का अर्थ होता है पत्नी या भार्या। तो परदाराभिगमनम का अर्थ होता है पर, परदार मतलब पर स्त्री के पास, अभिगमन मतलब जाना, अर्थात पर स्त्री के साथ संभोग या व्यभिचार। वैदग्ध्यम, विदग्ध से श्य प्रत्यय होकर वैदग्ध्यम बनता है। वैदग्ध्यम का अर्थ होता है कुशलता है, चतुरता है। पर स्त्री के साथ संभोग चतुरता है। जबकि पर स्त्री के साथ संभोग पापमय है और आयु को क्षीण करने वाला माना जाता है। धर्मशास्त्र कहते हैं आयु क्षयकरम पुंसाम परदाराभिमर्शनम। इसी प्रकार द्युत क्रीड़ा भी यथार्थतः दोष ही है, जिसे मनुस्मृति आदि धर्मशास्त्रों में राजा के दुर्व्यसनों के अंतर्गत परिगणित किया गया है। मृगयाश्रम इति, मृगया।
मनुस्मृति में पंडितत्व को परिभाषित करते हुए और मानव धर्म का उपदेश देते हुए महर्षि मनु भी कहते हैं, मातृवत परदारेषु, अर्थात पर स्त्री के प्रति मातृ, मातृवद भाव रखना चाहिए। इसलिए परदाराभिगमन ये दोष है। मृगयाश्रम इति, मृगया मृगया का अर्थ होता है मृगयन्ते पशवः अस्याम इति मृगया। मृगया यानी आखेटक, शिकार। श्रमः श्रमः परिश्रम है, व्यायाम है, कसरत है। शिकार खेलना कसरत है। लेकिन वास्तव में प्राणी घातक होने से आखेट दोषावह ही है। संस्कृत वांग्मय के अंतर्गत कनिष्ठिकाधिष्ठित कवि के रूप में मान्य भारतीय संस्कृति के व्याख्याता महाकवि कालिदास भी अपने लोक विख्यात अभिज्ञान शाकुंतलम नामक नाटक में अप्रस्तुत प्रशंसा अलंकार के माध्यम से शिकार को वर्जित करते हुए कहते हैं, मेदच्छेद कृशोदरं लघुभवत्युत्थान योग्यं वपुः सत्त्वानामपि लक्ष्यते विकृतिमत् चित्तं भय क्रोधयो उत्कर्ष स च धन्विनां यदि शवः सिद्ध्यन्ति लक्ष्ये चले मिथ्यैव व्यसनं वदन्ति मृगया मीदृक् विनोदः कुतः। इसके साथ ही शाकुंतलम के प्रथम अंक में भी वैखानस मुख से राज कर्तव्य का, राजधर्म का प्रवर्तन करते हुए महाकवि कालिदास कहते हैं, तत् साधुकृत संधानम प्रतिसंहर सायकम आर्तत्राणाय वह शस्त्रम न प्रहर्तुमनागसी। अतः जो आखेटक है, मृगया है, वह व्यायाम नहीं होकर के दोषपूर्ण ही है। पानम विलासः इति। पानम, पान का अर्थ है यहाँ पर मद्यपान, सुरापान, शराब का सेवन। विलास है, आनंद है, विलासिता है। जबकि वास्तव में मदिरा सेवन को धर्मशास्त्रों में महापातकों के अंतर्गत गिना गया है। मनुस्मृति कहती है, ब्रह्म हत्या सुरापानम स्तेयं गुर्वंगनागमः महान्ति पातकान्याहु संसर् संसर्गश्चापि तैः सह।
प्रमत्तता शौर्यम इति। प्रमत्तता, प्रमत्तता का अर्थ होता है उन्मत्तता, उन्माद, प्रमादी होना, गर्विता, लापरवाह होना, अनवधानता। यह शौर्य है, शौर्य वीरता है, मतवाला होना वीरता है, जबकि वस्तुतः प्रमत्तता आत्मविनाश का हेतु होने से दोष ही है। स्वदार परित्यागः अव्यसनिता इति। स्वदार, स्व यानी अपनी, दार, दार का अर्थ है दारा यानी पत्नी, अपनी धर्म पत्नी का परित्याग कर देना। अव्यसनीते, अव्यसनिता, व्यसन, व्यसनम अस्ति अस्य इति व्यसनी। इस अर्थ में व्यसन शब्द से इनी प्रत्यय होकर व्यसनी बनता है। व्यसनीनो भाव व्यसनिता, व्यसनिन शब्द से तल प्रत्यय और स्त्रीलिंग में टा प्रत्यय होकर व्यसनिता बनता है और न व्यसनिता इति अव्यसनिता। व्यसन शब्द के बहुत सारे अर्थ होते हैं, जैसे विनाश, पराजय, पतन, विपत्ति, अनिष्ट, दुर्भाग्य, संकट, आदत, आसक्ति। यहाँ पर यह आसक्ति अर्थ में प्रयुक्त हुआ है तो व्यसनिता का अर्थ है आसक्ति, इसलिए अव्यसनिता का अर्थ हुआ अनासक्ति। स्वदार परित्याग अव्यसनिता, अपनी पत्नी का परित्याग कर देना, अपनी धर्म पत्नी को छोड़ देना अनासक्ति है इति। इस तरह से दोषों को भी गुण बताते हैं, जबकि वस्तुतः भार्या त्याग पाप में ही है। गुरुवचनावधीरणम अपर प्रणयत्वम इति। गुरुवचनावधीरणम, गुरुवचन प्लस अवधीरणम, गुरुवचन गुरुवाक्य का, गुरुपदेश का अवधीरण, अवधीरण यानी अवधीरणा, तिरस्कार, अपमान, अनादर, अवहेलना। अपर प्रणयत्वम, अपर प्रणयत्वम परस्य प्रणयः परप्रणयः, न परप्रणयः अपरप्रणयः, अपर प्रणयस्य भाव अपर प्रणयत्वम। पर का अर्थ होता है दूसरा, प्रणेय का अर्थ होता है वश्य, पर प्रणेय का अर्थ हुआ दूसरों के दूसरों के वश में होना पर प्रणयत्व, और अपर प्रणयत्व का अर्थ है दूसरों के वश में न होना, अर्थात स्वतंत्रता, स्वाधीनता। गुरु वचनावधीरणम, गुरु के वचन का, गुरु उपदेश का अवधीरणम तिरस्कार अपर प्रणयत्वम स्वाधीनता है, स्वतंत्रता है। जबकि वस्तुतः गुरुवचन का, गुरु उपदेश का जो अपमान है वो अमंगलकारी ही होता है। अजित भृत्यता सुखोपसेव्यत्वम इति। अजित भृत्यता, जीतः भृत्य येन सह जीत भृत्यः, न जीत भृत्य अजित भृत्यः, तस्य भाव अजित भृत्यता। भृत्य का अर्थ होता है सेवक, और जीत भृत्य कहते हैं जिसने अपने सेवकों को, अपने भृत्यों को अपने अधीन कर लिया है, वश में कर लिया है, वह है जीत भृत्य। और अजित भृत्यता का अर्थ हुआ अपने सेवकों को वश में न रख पाना, भृत्यों को अधीन न रख पाना है अजित भृत्यता। सुखोपसेव्यत्वम, सुख प्लस उपसेव्यत्वम गुण संधि हो रही है। सुखेन उपसेवितम योग्यः सुखोपसेव्यः, तस्य भाव सुखोपसेव्यत्वम। अर्थात सुखोपसेव्यत्वम का अर्थ है सुखपूर्वक सेवा, सुखमय शुश्रूषा। अजित भृत्यता सुखोपसेव्यत्वम का अर्थ है कि अपने सेवकों को अधीन न रख पाना सुखमय सेवा है, जबकि अपने सेवकों को अपने अधीन न रख पाना राजा के लिए हानिकारक ही होता है, इसलिए ये उसका दोष माना जाता है। नृत्य गीत वाद्य वेश्याभिसक्ति रसिकता इति, रसिकतेति का संधि विच्छेद है रसिकता प्लस इति गुण संधि हो रही है। नृत्य गीत और वाद्य, नाच गान और वाद्यों और तथा वेश्या, वेश्याओं में अभिशक्ति, अभिसर्ग पूर्वक संधातुक से तीन प्रत्यय होकर अभिशक्ति बनता है। अभिशक्ति का अर्थ होता है आसक्ति, अनुराग। तो नाच गान और वाद्यों तथा वेश्याओं में आसक्ति रसिकता है, रसाभिज्ञता है।
जबकि नृत्यादि में आसक्ति धर्मशास्त्रों के अंतर्गत कामस दोषों के के अंतर्गत परिगणित किए गए हैं। मनुस्मृति में कहा गया है, मृगयाक्षो दिवा स्वप्न परिवाद स्त्रियो मदः तौर्यत्रिकम वृथाट्या च कामजो दशको गणः। अतः दोषपूर्ण होने के कारण ये राजाओं के द्वारा त्याज्य हैं। महापराधा महापराधानाकर्णनं महानुभावतेति। महापराध प्लस अनाकर्णनम, महानुभावता प्लस इति गुण संधि हो रही है। महापराध अनाकर्णनम, महान अपराधों का, जघन्य अपराधों का अनाकर्णनम, आकर आकर्णन का अर्थ होता है श्रवण, सुनना, और अनाकर्णन का अर्थ होता है अश्रवण, नहीं सुनना। बड़े बड़े अपराधों को भी नहीं सुनना महानुभावता महानुभावता है, महामहिमाशालीता है, महाशयता है, उदारता है। जबकि बड़े अपराधों को भी न सुनना ये राजाओं के लिए कर्तव्यच्युति होने से दोषपूर्ण माना जाता है। परिभव सहत्वं क्षमेति, क्षमेति क्षमा प्लस इति गुण संधि। परिभव सहत्वम, परिभवम सहते इति परिभव सह, और परिभव सहस्य भाव परिभव सहत्वम, भाव में त्व प्रत्यय हो रहा है यहाँ पर। परिभव का अर्थ होता है अपमान, अनादर, तिरस्कार। अमरकोश भी कहता है अनादर परिभव परिभाव तिरस्क्रिया। तो परिभव का अर्थ है तिरस्कार और सहत्वम सहन कर लेना, अपमान को सहन करना क्षमा है, क्षमा शांति है, सहनशीलता है। जबकि अपमान सहन करना राजाओं की जड़ता का, उनकी मूर्खता का प्रतीक माना जाता है। स्वच्छंदता प्रभुत्वम इति। स्वच्छंदता, स्वच्छंदता का अर्थ होता है स्वेच्छाचारिता, स्वैरिता, मनमाना आचरण करना, निरंकुश व्यवहार, ये प्रभुत्वम प्रभुता है।
स्वच्छंदता प्रभुता है, अर्थात प्रभुता का अर्थ होता है राजा होना है। प्रभु शब्द से तो प्रत्यय होकर भावार्थ में प्रभुत्वम का अर्थ होता है स्वामी होना, राजा होना, प्रभुता है। जबकि स्वच्छंदता अनर्थ, अनर्थोपादक, अनर्थ का कारण होने से महान दोष ही है। देवावमाननम महासत्वता इति। देवावमाननम, देव प्लस अवमाननम, देवानाम अवमाननम, देवताओं का अवमाननम का अर्थ होता है अवहेलना, अपमान। देवताओं का अपमान, देवताओं का तिरस्कार। महासत्वता, सत्व का अर्थ है यहाँ पर बल, महासत्वता महाबलशालिता है, महापराक्रमशालिता है, जबकि देव तिरस्कार वास्तव में अकल्याणकर ही है। वंदी जन ख्याति यश इति। वंदी जन कहते हैं स्तुति पाठक, भाट, चारण, इनके द्वारा की गई ख्याति। ख्याति का अर्थ होता है प्रशंसा, यशोगान, स्तुति। वंदी जन ख्याति यश इति, यश है। स्तुति पाठकों के द्वारा की गई जो प्रशंसा है वही राजाओं के लिए यश है, जबकि वस्तुतः मिथ्या स्तुति होने होने से बंदी जनख्याति दोषपूर्ण ही है। तरलता उत्साह इति। तरलता यानी चंचलता, चंचलता उत्साह है, उत्साह का अर्थ है या महान उद्योग है, लेकिन वस्तुतः चंचलता पुरुष का दोष ही माना जाता है। अविशेषज्ञता अपक्षपातित्वम इति। अविशेषज्ञता, विशेषज्ञता कहते हैं सूक्ष्म पर्यालोचन को, तो अविशेषज्ञता का अर्थ होता है भले बुरे का अंतर न समझ पाना, सज्जनता और दुर्जनता की पहचान न कर पाना, सज्जन और दुर्जन का अभिज्ञान उनकी परख न कर पाना है अविशेषज्ञता। अविशेषज्ञता अपक्षपातित्वम। अपक्षपातित्वम का अर्थ है पक्षपात न करना है, निष्पक्ष होना है, अर्थात निष्पक्षता है। भले बुरे का अंतर न समझना निष्पक्षता है। जबकि यह राजाओं के लिए एक दोष है, क्योंकि कहा भी गया है निर्विशेषम यदा राजा समम सर्वेषु वर्तते तदोध्यम समर्थानामुत्साह परिहीयते।
इति अपक्षपातित्वम, फिर यहाँ हलंत हो जाएगा और इति निकलेगा। इति इस प्रकार, इस रूप में, दोषान अपि दोषों को भी, गुण पक्षम अध्यारोपयद्भि, गुण पक्षम गुणों के रूप में, गुणों की श्रेणी में, अध्यारोपयद्भि आरोपित करने वाले। अंतः, यहाँ पर र का विसर्ग हो जाएगा, उसमें से र में से निकलेगा अंतः। अंतः का अर्थ है मन ही मन, भीतर ही भीतर, स्वयं अपि स्वयं भी, विहसत भी, विहसत भी हंसने वाले, स्वयं भी भीतर ही भीतर राजा पर हंसने वाले। प्रतारण कुशलई, प्रतारण कुशलई छलने में चतुर, प्रवंचना पटु, धोखा देने में कुशल। धूर्तई धूर्त जनों के द्वारा, ठगों द्वारा, कपटी पुरुषों द्वारा, लंपट जनों द्वारा। अमानुषो अमानुषोचिता भी, यहाँ पर धूर्तई विसर्ग हो जाएगा र का और उसमें से अ निकलेगा अमानुषोच अमानुषोचिता भी। मानुषोचिता भी, मानुष प्लस उचिता भी, इसका अर्थ है मानुषोचित अर्थात मानवीय, और अमानुषोचित का अर्थ होता है अमानवीय, अलौकिक, दिव्य जनोचित, दिव्य पुरुषों के योग्य। अमानुषोचित अमानुषोचिता भी का अर्थ है दिव्य जनों के योग्य। स्तुति भी, स्तुतियों के द्वारा, प्रशंसाओं के द्वारा, स्तोत्रों के द्वारा, प्रशस्तियों के द्वारा। प्रतार्यमाणा, प्रतार्यमाणा प्र उपसर्ग पूर्वक णिजंत त्रिधातु से शानच प्रत्यय होकर बहुवचन में प्रतार्यमाणा शब्द बनता है। प्रतार्यमाणा का अर्थ है प्रवंचना किए जाते हुए, ठगे जाते हुए। ये प्रतार्यमाणा ये राजाओं का विशेषण है, धूर्त जनों के द्वारा ठगे जाते हुए। और वित्त मद मत चित्ता, वित्त मदेन मत्तानी चित्तानी येषाम तादृशा, ये भी राजाओं का विशेषण है। इसका अर्थ है वित्त यानी धन के, मद, मद का अर्थ होता है अहंकार, अभिमान, गर्व, दर्प, घमंड। मत चित्ता, मत यानी उन्मत्त, चित्त मन वाले। वित्त मद मत चित्ता का अर्थ है धन मद से, धन के अहंकार से प्रमत्त चित्त वाले, अभिमानी मन वाले।
निश्चेतनया, निश्चेतनया का अर्थ है, चेतना का अर्थ होता है ज्ञान, विवेक, तो निश्चेतना का अर्थ है अज्ञानवश, निश्चेतनया अज्ञानवश या विवेकहीनता के कारण। तथा प्लस एव प्लस इति प्लस आत्मनि प्लस आरोपित प्लस अलिकाभिमाना। तथा एव इति, तथा एव, तथा एव ऐसा ही है, अर्थात जैस, जैसा ये धूर्त जन कहते हैं हम वैसे ही है। इति इस प्रकार, आत्मनि अपने आप में, स्वयं में, आरोपिता लीकाभिमाना, आरोपिता लीकाभिमाना, आरोपितः, आरोपितः अलिकः अभिमानः यै तादृशा। अलिक का अर्थ होता है मिथ्या, असत्य, झूठा, अभिमान। अलिकाभिमान का अर्थ होता है मिथ्याभिमान, मिथ्या गर्व, मिथ्या गर्व का आरोपिता आरोपित करने, आरोप, आरोपण करने वाले, अपने आप में, आत्मनि अपने आप में मिथ्याभिमान का आरोप करने वाले। तथा एवं ऐसा ही है, इस प्रकार आत्मनि स्वयं में आरोपित अलिकाभिमाना मिथ्याभिमान का आरोप करने वाले। मर्त्य धर्माणो अपि, मर्त्य धर्माणः प्लस अपि, तो विसर्ग संधि हो रही है। मर्त्य धर्माणः, मर्त्य धर्मो येषां ते मर्त्य धर्माणः, अर्थात जरा मरण व्याधि प्रभृति मानव धर्मों से युक्त, उसको कहते हैं मर्त्य धर्माणः। मरण धर्मा, मरणशील, मर्त्य धर्माण का अर्थ है मनुष्य होने पर भी, अपि का अर्थ भी, मर्त्य धर्माण अपि मनुष्य होने पर भी, दिव्यांशावतीर्णम इव, दिव्यांश अवतीर्णम इव, इव यहाँ पर उत्प्रेक्षावाचक है, मानो, दिव्यांशावतीर्णम इव दिव्य अंश का अवतीर्ण अवतार, दिव्य अंश का अवतार सा, दिव्य अंश का अवतार सा।
सदेवतम इव, सदेवतम महलंत हो जाएगा, उसमें से ई निकलेगा, इव प्लस अतिमानुषम, इवातिमानुषम। सदेवतम, सदेवतम का अर्थ है देवता एव देवतम। यहाँ पर देवता शब्द से अण प्रत्यय होकर दैवत शब्द बनता है। सदेवतम का अर्थ होता है देवत्व से युक्त, देवता से अधिष्ठित। अतिमानुषम, अतिमानुषम, अतिमानुष का अर्थ होता है मनुष्य एव मानुषः। मनुष्य शब्द से अण प्रत्यय होकर मानुष बनता है और मानुषम अतिक्रांतः अतिमानुषः, अर्थात अतिमानुष का अर्थ है अतिमानव, लोकोत्तर पुरुष, अलौकिक जन, महामानव। अतिमानुषम का अर्थ है महामानव। आत्मानम अपने आप को, स्वयं को, उत्प्रेक्षमाणः, उत्प्रेक्षमाणा संभावना करते हुए, उत्प्रेक्षा करते हुए, समझते हुए, मानते हुए, प्रारब्ध दिव्योचित चेष्टानुभावा, प्रारब्धा दिव्योचित चेष्टानुभावा यही ते, प्रारब्ध दिव्योचित चेष्टानुभावा, दिव्योचित, दिव्योचित दिव्यजनों जैसी, दिव्यजनों के योग्य, देवताओं के योग्य चेष्टानुभावा, चेष्टानुभावा का अर्थ है गतिविधियाँ, चेष्टाएं, क्रियाएं, कार्य। प्रारब्ध मतलब आरंभ कर दिए हैं। प्रारब्ध दिव्योचित चेष्टानुभावा का अर्थ है आरंभ कर दी है देवताओं जैसी क्रियाएं जिन्होंने, ऐसे राजा लोगों का विशेषण है ये। प्रारब्ध दिव्योचित चेष्टानुभावा, दिव्य जनों की सी चेष्टाओं द्वारा अनुभाव यानी महात्म्य दिखाना प्रारंभ करते हुए, सर्वजनस्य समस्त लोगों के उपहास्यताम उपहास के पात्र उपयांति बन जाते हैं। अपरे तु दूसरे राजा लोग तो स्वार्थ निष्पादन परई स्वार्थ सिद्धि में लगे हुए धन पिशित ग्रास गृध्रई धन रूपी मांस का भक्षण करने में गिद्ध जैसे आस्थान नलिनी बकई राजसभा रूपी कमलिनियों में कमलवन में बगुलों जैसे द्यूतम विनोद इति द्यूतम जुआ विनोद इति मन बहलावे परदाराभिगमनम पर स्त्री के साथ संभोग वैदग्ध्यम इति चतुरता है मृगयाश्रम इति शिकार व्यायाम है पानम विलास इति पानम विलासः इति मद्यपान विलास है। परदा नहीं प्रमत्तता शौर्यम इति प्रमत्तता उन्मत्तता शौर्य है।
वीरता है। स्वदार परित्यागः, अपनी धर्म पत्नी का परित्याग, अव्यसनिता इति, अव्यसनिता अनासक्ति है। गुरुवचनावधीरणम, गुरुपदेश का तिरस्कार, अपर प्रणयत्वम, अपर प्रणयत्वम स्वाधीनता है, स्वतंत्रता है। अजित भृत्यता सुखोपसेव्यत्वम इति, अजित भृत्यता सेवकों को वश में न रख पाना सुखोपसेव्यत्वम सुखमय सेवा है। नृत्य गीत वाद्य वेश्याभिसक्ति रसिकता इति, नाच गान और नाच गान वाद्यों और वेश्याओं में आसक्ति रसिकता है, रसाभिज्ञता है। महापराध अनाकर्णनम, महा महापराधानाकर्णनम महानुभावता इति, महान अपराधों को भी न सुनना महानुभावता है, महाशयता है। परिभव सहत्वम क्षमा इति, परिभव सहत्वम अपमान को सहन करना क्षमा है, सहनशीलता है। स्वच्छंदता प्रभुत्वम इति, स्वच्छंदता स्वेच्छाचारिता या निरंकुश आचरण प्रभुत्वम प्रभुता है। देवावमाननम, देवताओं का अपमान महासत्वता महाबलशालिता है। बंदी जन ख्याति, बंदियों के द्वारा, बंदी जनों के द्वारा, चारणों के द्वारा की गई ख्याति यानी प्रशंसा यशः यश है। तरलता उत्साह इति, चंचलता उत्साह है। अविशेषज्ञता अपक्षपातित्वम इति, अविशेषज्ञता भले बुरे का भले बुरे का अंतर न समझ पाना अपक्षपातित्वम निष्पक्षता है इति, इस प्रकार से इस रूप में दोषान अपि दोषान अपि गुणपक्षम अध्यारोपयद्भि, दोषों को भी गुणों के रूप में अध्यारोपयद्भि आरोपित करने वाले, अंतः स्वयं अपि विहसद्भि, अंतः अंदर ही अंदर स्वयं अपि स्वयं भी विहसद्भि राजाओं पर हंसने वाले, प्रतारण कुशलई, प्रतारण धोखा देने में, वंचना करने में कुशल, ठगने में निपुण, धूर्तई धूर्त जनों के द्वारा अमानुषोचिता भी अमानुषोचित अमानवीय, स्तुति भी स्तुतियों के द्वारा प्रतार्यमाणा प्रतार्यमाणा ठगे जाते हुए, वित्त मद मत चित्ता, वित्त वित्त धन के मद में, धन के अहंकार से उन्मत्त चित्त वाले, निश्चेतनया अज्ञानवश, तथा एव इति ऐसा ही है, इस प्रकार से आत्मनि आरोपितालिकाभिमाना, आत्मनि अपने आप में आरोपिता लिकाभिमाना अलिक अभिमान यानी मिथ्याभिमान का आरोप करने वाले, मर्त्य धर्माण अपि मनुष्य होने पर भी।
दिव्यांशावतीर्णम इव मनुष्य होने पर भी आत्मानम अपने आप को दिव्यांशावतीर्णम इव दिव्य अंश का अवतार सा सदेवतम देवता से अधिष्ठित देवत्व से युक्त अतिमानुषम अतिमानव महामानव उत्प्रेक्षमाणा संभसते हुए प्रारब्ध दिव्योचित चेष्टानुभावा दिव्योजनों जैसी चेष्टाएं प्रारंभ करते हुए सर्वजनस्य समस्त प्रजाजनों के उपहास्यताम उपहास के विषय उपयांति बन जाते हैं। यहाँ अवतीर्णमिव में क्रियोत्प्रेक्षा और सदेवत्वमिव में गुणोत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है। इति शुभम।